हलो फ्रेंज वेलकम टू माई योट्यूब चैनल और आप सब कैसे हैं आप सब अच्छे होंगे तो गाइस जैसे कि मैंने आपके साथ लास्ट वीडियो शेयर किया था चैल का तो ये उसी का ही पाट है तो अब हम जा रहे हैं कुफरी जहां कि हमने होटल बुक करवाया है तो अभी हमको शाम के चार बज चुके हैं लेट सी हम कितने बज़े तक पहुँचते हैं वैसे तो कुफरी जो है वो शिमला के पास ही है तो जाला देर लगेगी नी बाकी अभी सोलन आएगा तो सोलन के बाद से आगे से रस्ता कटेगा हमें होटल वालों ने लोकेशन भेजी तो वो लोकेशन फॉलो करते हुए हम जा रहे हैं तो वो कुछ अलग से है लोकेशन का जो रूट है क्योंकि जो होटल है वो थोड़ा सा उपर करके हैं लेट सी देखो फिलहाल आपी तक तो सफर अच्छा ही कर रहा है वैसे तो मन हमारा था कि हम दो दिन सोलन रुकते दो दिन रुकते शिमला और दो दिन रुकते कुफरी पर वैसा बन नहीं पाया हमारा प्ला क्योंकि कुफरी है शिमला अभी ठंड ना हो तो यह सोच के कपड़े भी उस हिसाब से लिए अपनी भी लिए हैं थोड़े बहुत बुन-बुन के भी लिए बच्ची के तो हमेशा एक्स्ट्रा कपड़े ही उठाने पड़ते हैं क्योंकि पता नहीं चलता मौसम का कभी ठं है वो है दिसम्बर से फर्वरी क्योंकि वहां पे उस समय पे स्नोफॉल पड़ती है और जितने भी टूरिस्ट वगएरा है वो इस तैम पे काफी वहां पे आते हैं और वहां पे काफी भी लगी होती है वैसे तो आफ कोफरी शिमला कभी भी जा सकते हो हिमाचल तो वैसी द कर दो कर दो एक लिएरे पיृपपन के पे सांग। झाल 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 वैसे तो मोहाली से जो कुफरी है वो 5-6 खंटे का रस्ता है क्योंकि हमने जो होटल बुक कराया है वो कुफरी के आउट्सकर्ट में है और जब हमने देखा था उसको बुकिंग के टाइम पे तो उसका व्यू काफी अच्छा लग रहा था तो अब ही रस्ते में रस्ते का व्यू ही इतना अच्छा है कि मैंने इसको इतना ज़्यादा कैप्चर कर लिया कि मेरे बास इतनी सारी इसकी कलिप सी कथी होगी हैं जो कि मैं आपके साथ सारी कलिप्स एक हे करके शेयर कर रही हूँ तो गाइस इस वीडियो को एंड तक आप प्लीज जरूर देखना और I hope आप सब कोई वीडियो अच्छी लगी होगी प्लीज दो नोट फरगेट तो लाइक और सब्सक्राइब थैंक यू फर वाचिं दिस वीडियो बाकी नेक्स वीडियो में आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करूंगी बाई बाई गाईज बाईब टाईब तो झाल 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 झाल